अगर आप भी नई कार की तलाश कर रहे हैं तो थोड़ा टाइम रुक जाएँ। नए साल 2023 में शानदार कारें लॉन्च होने वाली हैं, जिनकी कीमत 10 लाख रुपए से कम रहने वाली है। इंडिया में गाड़ियों की मार्केट तेजी से बढ़ रही है, कंपनियाँ लगातार नई गाड़ियाँ लॉन्च कर रही हैं और साथ ही पुराने मॉडल्स को भी अपडेट किया जा रहा है। इसलिए अगर आप थोड़ा वेट करते हैं तो 2023 में बेहतरीन गाड़ियाँ 10 लाख रुपए के अंदर देखने को मिलेंगी। तो चलिए जानते हैं उन सभी गाड़ियों के बारे में। नंबर एक पर है मारुति की वाई देश की सबसे बड़ी कार निर्माता कंपनी मारुति सुजुकी ने कुछ साल पहले ही एसयूवी सेगमेंट में एंट्री की है। अभी तक मारुति कंपनी सिर्फ़ एसयूवी के तौर पर विटारा ब्रीजा ही बेच रही थी, लेकिन पिछले कुछ सालों से एसयूवी गाड़ियों की बढ़ती मांग के चलते कंपनी जल्द ही 2023 में नई एसयूवी लॉन्च करने वाली है। मारुति इस एसयूवी को वाईटीवी के नाम से बेचेगी। मारुति सुजुकी वाईटीवी ब्रीजा से छोटा मॉडल होगा। हाल के कुछ सालों में ब्रीजा की कीमत काफ़ी बढ़ गई है और मारुति हमेशा से बजट फ्रेंडली कार बनाने के लिए जानी जाती है। इसलिए मारुति ने वाईटीवी को बनाया है जो आम आदमी के एसयूवी लेने के सपने को पूरा कर सके। वाईटीवी की जो फ़ोटो सामने आई है, उसमें यह कार पूरी तरह से ढकी हुई है, लेकिन इस एसयूवी के डिज़ाइन का अंदाज़ा लगाया जा सकता है। मारुति वाईटीवी का साइड प्रोफ़ाइल नई बलेनो से मिलता जुलता है और फ्रंट को भी काफ़ी रीडिजाइन किया गया है। ये हाल ही में लॉन्च हुई ग्रैंड विटारा से मिलता जुलता है और इस कार की अनुमानित एक्स शोरूम कीमत आठ लाख रुपए होने वाली है। दूसरी गाड़ी है मारुति स्विफ्ट। मारुति की स्विफ्ट देश के अंदर सबसे ज़्यादा बिकने वाली कारों में से एक है। हर महीने ये हैचबैक टॉप थ्री या टॉप फाइव कारों की लिस्ट में शामिल रहती है। ऐसे में अब इस लग्जरी बजट हैचबैक का नया फोर्थ जनरेशन मॉडल एंट्री करने के लिए तैयार है। इंडियन मार्केट में इसे अगले साल लॉन्च किया जा सकता है। माना जा रहा है ऑटो एक्सपो 2023 के दौरान न्यू स्विफ्ट को पेश किया जा सकता है। नई स्विफ्ट ज़्यादा स्पोर्टी और अपडेटेड फीचर के साथ आएगी। इस कार की एक्स शोरूम कीमत छह लाख रुपए हो सकती है। नंबर तीन पर है Hyundai Grand i ten Nios. Maruti Swift की तरह हुंडई भी अपनी hatchback car Grand i ten Nios को अपडेट करेगी। यह फ़िलहाल कंपनी की सबसे सस्ती कारों में से एक है। Grand i ten Nios facelift के इंजन में कोई बदलाव नहीं किया जाएगा। हालाँकि कंपनी इसके स्टाइलिंग में बदलाव के अलावा नए फीचर वाला अपडेटेड केबिन दे सकती है। इसकी लॉन्चिंग 2023 की पहली छमाही में हो सकती है और नई Hyundai Grand i ten Nios की कीमत की बात करें तो इसका बेस मॉडल छह लाख रुपए के आसपास रह सकता है। नंबर चार पर है Mahindra Bolero Neo Plus. Mahindra Bolero Neo Plus की 2023 की शुरुआत में लॉन्च हो सकती है। बोलेरो कंपनी की सबसे ज़्यादा बिकने वाली कारों में से एक है। इसे नए सेटिंग लेआउट और नए पावर ट्रेन विकल्पों के साथ पेश किया जाएगा।
बोलेरो नियो प्लस में वही 2.2 लीटर एम हाक डीजल इंजन मिलेगा जो हमें थार के साथ मिलता है, जबकि ग्राहकों के पास सेवन सीटर और नाइन सीटर लेआउट का विकल्प होगा। यह साइज़ में बोलेरो नियो से बड़ी होगी और इस कार की कीमत 10 से 12 लाख रुपए हो सकती है। और नंबर पाँच पर है टोयोटा की रुमियन। जापानी कार निर्माता कंपनी टोयोटा ने अपनी एक और नई एमपीवी रुमियन को 2023 में लॉन्च करने वाली है। ये नई एमपीवी मारुति और टोयोटा के पार्टनरशिप का नतीजा है, जो कि मारुति की अर्टिगा पर बेस्ड है। टोयोटा रुमियन काफ़ी हद तक देखने में इंडिया में बेचे जाने वाली मारुति अर्टिगा जैसी ही है। हालाँकि इसके फ्रंट ग्रिल में थोड़ा बदलाव किया गया है और सामने की तरफ़ टोयोटा की बैजिंग दी गई है। इस कार की मार्च 2023 में आने की संभावना है और इस कार की शुरुआती कीमत 9 लाख रुपए हो सकती है। तो ये थी वो पाँच कारें जो नए साल में 10 लाख रुपए के अंदर आने वाली हैं।